ज़बरदस्त एक्टिंग और ज़बरदस्त कहानी के साथ इस सीरीज़ ने मुझे शुरू से लेकर आखिर तक अपने साथ बांध के रखा। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ Breathe web series की, जिसे अमेजॉन प्राइम पर रिलीज़ किया गया था 2018 में। टोटल इसके अंदर आठ एपिसोड हैं और आपको अगर ये पूरी सीरीज़ एक ही बार में देखनी है तो आपको पाँच घंटे इसमें लगाने पड़ेंगे, यानी आपको पाँच घंटे लगातार बैठ के देखना पड़ेगा। और यकीन मानिए, ये पाँच घंटे आप लगातार बैठोगे तो एक एंटरटेनमेंट ही आपको मिलेगा, कोई आप पछताओगे नहीं कि आपने अपने पाँच घंटे बर्बाद कर दिए। इसे डायरेक्ट किया है मयंक शर्मा ने, इसके अंदर कास्ट है R Madhavan, Amit Sadh, Sapna Pabbi और बाकी अन्य कलाकार। अब कहानी की बात करते हैं। अगर इस सीरीज की कहानी अगर मैं एक ही लाइन में कहूं तो एक पिता अपने बेटे को बचाने के लिए किस हद तक जा सकता है, इसमें यह सब दिखाया गया है। Danny, जिसे प्ले किया है Madhavan सर ने, उनके बेटे यानी जोश, उसको एक बीमारी है, लंग्स में एक बीमारी है। अगर उन्हें वो ऑर्गन, अब वो जो बीमारी है वो एक ऑर्गन डोनर से ही रिमूव हो सकती है, जो इसको ऑर्गन देगा वो बदला जाएगा। और अगर इसे टाइम रहते वो ऑर्गन नहीं मिला तो छः महीनों में, आने वाले छः महीनों में इसकी डेथ हो जाएगी। और जोश का जो नाम है वो ऑर्गन रिसीवर में फोर्थ नंबर पे है, यानी इससे पहले तीन को पहले ऑर्गन मिलेगा, फिर जोश को ऑर्गन मिलेगा। साथ ही साथ इसमें एक और कहानी दिखाई गई है Kabir Sawant की, जिसे प्ले किया है Amit Sadh ने। Kabir एक पुलिस ऑफिसर है और एक दिन वो अपने जब घर में जाता है तो अपनी जो गन है वो बिना सेफ्टी के, बिना सेफ्टी लॉक लगाए वो वहां पे रख देता है। तो उसकी एक बेटी जो पाँच से छः साल की, करीबन इतनी साल की होती है, तो वो उस गन के साथ खेल रही होती है और अपने आप को ही वो गोली मार लेती है, जिससे उसकी मौत हो जाती है। तो वो तब से लेकर, मतलब इस बात को तीन साल होते हैं, तीन साल हो गए होते हैं, और तब से लेकर वो अपने आप को इस गिल्ट में लगा रहा है कि उसकी वजह से उसकी बेटी की मौत होगी और वो इससे बाहर नहीं निकल पा रहा। और इसके अंदर जो उन्होंने किरदार निभाया है वो बहुत ज़बरदस्त है। मतलब सिर्फ और सिर्फ शराब पीना और इतना सीरियस रहना, उन्होंने बहुत मतलब ज़बरदस्त एक्टिंग की है इसमें। तो वापस आते हैं Danny की कहानी पर। Danny और उसकी माँ, एक बात है यहाँ बताना मैं भूल गया कि Danny जो है वो रंडवा, यानी उसकी वाइफ जो है वो मर चुकी है। तो Danny और उसकी माँ दोनों डोनर को लेकर बहुत परेशान होते हैं कि ऑर्गन डोनर कब मिलेगा। वैसे मिल गया तो होता है कि इनमें क्या होता है कि जो डोनर होता है, जो रिसीवर होता है, उनका ब्लड ग्रुप जो है वो सेम होना होता है। मतलब कि जो जोश का जो ब्लड ग्रुप है वो ए बी नेगेटिव है, बहुत रेयर होता है। तो उस केस में पांच डोनर मिल गए होते हैं, तो उसका जो नंबर है वो फोर्थ पर है और उससे पहले तीन को ऑर्गन मिलेगा, तब जाके उसकी बारी आई होगी। वैसे भी वो एक साल से फोर्थ नंबर पर चल रहा है, क्योंकि अब जिन्होंने अपने ऑर्गन डोनेट करने के लिए नाम लिखाए होते हैं, जब उनकी मौत होगी तभी तो वो ऑर्गन डोनेट हो पाएंगे, मरने के बाद ही तो वो डोनेट होते हैं। तो एक दिन Danny की माँ बहुत मतलब निराश होती है और उस निराशा निराशा में कहती है कि इतना मन कर रहा है कि उन पांचों को मारकर ही जोश को वो डोनेट करवा दूं, वो ऑर्गन जो है वो उसको मिल जाए। तो ये बात Danny के मन में घर कर जाती है और वो प्लानिंग करने लग जाते हैं कि इन पांचों को या इन चार लोगों को मारकर, चौथे नंबर पे तो उसका बेटा ही होता है, तो चार को मारकर उसको उसके बेटे की ज़िंदगी जो है वो बच जाएगी, इसलिए वो प्लानिंग करना स्टार्ट करता है इन चारों को मारने की। अब ऐसे तो था नहीं कि भाई Danny जाएगा, चाकू लेगा और इन चारों को मार देगा, ऑर्गन मिल जाएंगे, नहीं भाई, वो इसको जो करता है वो बड़ी प्लानिंग के साथ करता है। ये सबसे चीज़ जो है वो मुझे बड़ी सबसे खूबसूरत लगी इसके अंदर। मतलब मतलब किसी को मारना नहीं, मतलब जो वो प्लानिंग करता है। कहीं सोचोगे यार तू तो कत्ल को वो कर रहा है, नहीं मैं मैं उसको नहीं कर रहा हूँ, गलत मत ले जाना यार, आजकल ऑफेंड होने वाले संख्या बढ़ती जा रही है देश में। तो वो एक प्लान बनाता है, उस प्लान के अकॉर्डिंग वो चीज़ें चलता है। तो ये सबसे ज़बरदस्त मुझे चीज़ लगी। और इसमें जब अगर एक्टिंग की बात करें तो Madhavan सर ने हर बार की तरह इसमें कमाल ही किया है। एक बाप का अपने बेटे को लेके उसे हर दिन तड़पते हुए देखना, उसके ऊपर क्या बीतती है, ये बड़े ही अच्छे तरीके से उन्होंने निभाया है। जब Danny तीन लोगों को मार चुका होता है, जब चौथे की तरफ मारने की तरफ बढ़ता है तो चौथा जो होता है वो Kabir की वाइफ ही होती है, Kabir की वाइफ यानी रिया। अब ये जो मोड़ होता है यही Kabir और Danny को आमने सामने लेकर आता है। लास्ट में जो सीन आता है कि भाई Kabir जो है वो Danny को मार देता है, Danny की भी मौत हो जाती है, लेकिन उसका बेटा जो है वो बच जाता है। ये जो वाला सीन था ना, ये यार कसम से यार जो वो भावुक करने वाला सीन था, किसी के मरने पर भी मतलब उसने कत्ल कर रखे हैं और Danny किस हद तक चला गया कि उसने अपने बेटे को बचाने के लिए अपना प्यार तक मार दिया खुद अपन, क्योंकि वो जिससे प्यार करता था तो, या फिर वो लड़की भी उससे ही प्यार करती थी, लड़की जो है पुलिस के पास जाने वाली थी लेकिन वो उसको मार देते हैं। आप देखोगे कि एक बहुत साफ सुथरा एक करेक्टर इंसान, वो अपने अब जिसको वो सबसे ज़्यादा प्यार करता है अपने बच्चे को, उसको बच्चे को बचाने के लिए वो किस हद तक जा सकता है। और अब एक्टिंग की बात करें अन्य कलाकारों की, तो उन्होंने अपने जो उनको करेक्टर दिए गए हैं उनके साथ बड़ी ईमानदारी के साथ काम किया, यानी उनको देखकर बहुत अच्छा लगा, बहुत तसल्ली, बहुत सेटिस्फेक्शन वहाँ महसूस हुआ। मेरी तरफ से इस सीरीज़ को मैं देना चाहूँगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर आप लोगों ने ये सीरीज़ देख रखी है, वैसे ये 2018 की सीरीज़ है, मैंने तो बहुत टाइम बाद देखी है, अभी फ़िलहाल इतना ज़्यादा टाइम है कि कुछ जो भी और पुरानी है वो भी देखने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर आप लोगों ने देख ली है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताएं कि आपको इसमें सबसे ज़्यादा क्या पसंद आया। क्या यार मुझे सबसे ज़्यादा पसंद तो इसकी प्लानिंग, उसका एग्जीक्यूशन, ये सब चीज़ें मुझे बड़ी पसंद आई। और सबसे ज़्यादा दुखदाई जो सीन मुझे लगा वो Danny का मरना मुझे इसके अंदर बहुत ज़्यादा खला वो चीज़। क्या यार बुरा करने वाले का बुरा नतीजा होता है, ये चीज़ तो होती है, तो वही चीज़ दिखाई गई है कि भल अ, अच्छे खासे लोग थे, किसी की बुराई नहीं करते थे, वो वो अपना ऑर्गन डोनेट करके लोगों की मदद ही करना चाहते थे, बट उनको मार कर Danny ने कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा एक घिनौना काम किया था। तो उसकी सज़ा, उसको पता था कि उसकी सज़ा क्या है, तो वो उसे मिलती भी है। तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताना कि आपको ये सीरीज़ कैसी लगी। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।